सनातन धर्म दुनिया का सबसे पहला मज़हब है, पहला धर्म है। इस्लाम को हम धर्म समझते ही नहीं हैं। मोहम्मद द्वारा ऑर्गेनाइज किया हुआ एक आतंकी गुट है। हमको कोई मुसलमान कहे इस पर हमको खुद शर्म आती।
एक बड़ी घटना देश में सामने आई है, वो है शिया वक्फ बोर्ड के अध्यक्ष Wasim Rizvi साहब का घर वापसी करना, यानी कि हिंदू धर्म में वापसी करना। और इसको लेकर काफ़ी चर्चाएँ चल रही है, काफ़ी वीडियोस आप इस समय यूट्यूब पर और टीवी चैनल्स पर लगातार देख रहे हैं कि Wasim Rizvi जी का नाम अब जितेंद्र नारायण त्यागी सिंह जी हो गया है। और तमाम जो तस्वीरें आपने इससे पहले भी हमने आपको दिखाई है, तो एक बड़ा सवाल अभी उठ रहा है कि आखिर इसको किस तरह के परिवर्तन के तौर पर देखा जाए, क्योंकि अमूमन इस तरह के जो परिवर्तन है वो देखने में नहीं आए। अगर पिछले हम 50-100 सालों का इतिहास निकाल लें तो बहुत कम ऐसी तस्वीरें देखने को मिलती हैं जहां पर इतने बड़ा मुस्लिम नेता जो है वो हिंदू धर्म में, सनातन धर्म में वापसी कर रहा हो और खुलकर बोल रहे हैं और खुलेआम उन्होंने किताब भी लिखी है और पैगंबर मोहम्मद साहब के खिलाफ का मैं शब्द इस्तेमाल कर रहा हूँ, उन्हें बिल्कुल आलोचना वो कर रहे हैं और तमाम टीवी चैनल्स पर उनकी बाइट्स भी चल रही है। हमारा विषय बहुत ही महत्वपूर्ण है और सवाल बिल्कुल सीधा है, इसे किस तरह के परिवर्तन के तौर पर ज्योतिष देख रहे हैं। और इस विषय पर चर्चा करने के लिए एक बार फिर हमारे साथ मौजूद हैं प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य पंडित अरविंद तिवारी जी। पंडित जी, आपको बहुत बहुत स्वागत है।
देखिए, ये जो घटना घटी है, आप इसको इस तरीके से ले सकते हैं। देखिए, राहु का बहुत बड़ा शिफ्टिंग हो रहा है। भारतवर्ष जिसकी कुंडली वृषभ लग्न और कर्क राशि की है, और अभी तक आप देखिए कि लग्न में राहु और सप्तम भाव में केतु बैठना अपने आप में एक बहुत बड़ी घटना है। और राहु इसके बाद मई में 4 मई को मेष राशि में प्रवेश करेगा, वहीं केतु ग्रह तुला राशि में प्रवेश करेगा। देखिए, केतु एकमात्र ऐसा ग्रह है जिसको हम कह सकते हैं जो कि अल्पसंख्यक वर्ग का रिप्रेजेंटेशन करता है। और आज केतु का जो मूवमेंट है, आज देखिए केतु ग्रह वृश्चिक राशि में अर्थात मंगल की राशि में भ्रमण कर रहा है। तो केतु ग्रह के साथ चार ग्रह बैठे हुए हैं, सूर्य, मंगल, केतु और बुध। देखिए ये चार ग्रहों का बैठना, और अभी आप देखिए दो दिन पहले पांच ग्रही योग बना हुआ था, यानी चंद्रमा भी वृश्चिक राशि में भ्रमण कर रहा था। शनिवार को शनिश्चरी अमावस्या थी। और जब भी इस प्रकार का ग्रह योग या इस प्रकार की ग्रह स्थितियां बनती हैं तो ये अपने आप में देश में बड़ी और पूरी दुनिया में एक बड़ा परिवर्तन लेकर आती हैं। और यही परिवर्तन था। देखिए, Wasim Rizvi साहब जिनकी वृषभ राशि है, उनकी राशि में राहु ग्रह बैठा हुआ है। क्योंकि वो शिया धर्म से ताल्लुक़ रखते हैं और उन्होंने चूँकि अपने धर्म से जुड़ी हुई कई ऐसी चीज़ें कहीं जो कि जिसको लेकर उनके धर्म में बहुत भारी विरोध हुआ और उनको अपने बचाव में धर्म परिवर्तन करना था, तो उनको लगा कि कहीं ना कहीं सनातन धर्म ही एकमात्र ऐसा धर्म है जहाँ पर उनकी रक्षा हो सकती है। जैसा कि उन्होंने स्वयं कहा कि हमारी आठ पीढ़ी पहले हम लोग हिंदू थे, तो हम वापस अपने धर्म में घर वापसी कर रहे हैं। तो उन्होंने अपने धर्म में घर वापसी की और महामंडलेश्वर नरसिंह नरसिंहरानंद ने उनका नाम जितेंद्र नारायण सिंह त्यागी रखा और उनको कहा कि आप क्षत्रिय हैं और आपका काम है हिंदू धर्म की रक्षा करना, तो आप एक बार पुनः अपने धर्म को निभाइए। तो आप देखिए कि राहु जो कि उनके लग्न में बैठा था, सप्तम भाव जो कि उनके विचारों में परिवर्तन, पंचग्रही योग ने विचारों में परिवर्तन किया, तो एक बार पुनः उनकी घर वापसी हुई। मुझे लगता है कि ये शुभ संकेत सनातन धर्म के लिए बनने वाला है।
आने वाले दिनों में किस तरह के आप इसमें परिवर्तन देखते हैं कि और भी शिया समुदाय के जो लोग हैं वो घर वापसी करेंगे, सनातन धर्म में वापसी करेंगे? और एक प्रश्न इससे ये भी कि Wasim Rizvi साहब जी का भविष्य क्या है, क्योंकि उनको काफ़ी थ्रेट्स भी मिल रहे हैं और उनको जान से मारने की धमकियां भी मिल रही हैं।
देखिए, मुझे लगता है, देखिए Wasim Rizvi साहब की राशि के ऊपर वर्तमान में राहु चल रहा है, शनि हट गया, अब शनि उनकी राशि से भाग्य स्थान में है और आने वाले देशों में दशम भाव में आने वाला है। मुझे लगता है कि Wasim Rizvi साहब न केवल विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे, अपितु भारतीय जनता पार्टी की जब सरकार बनेगी तो उसमें एक प्रमुख मंत्री पद का दायित्व या प्रमुख दायित्व को वो अवश्य संभालेंगे। मुझे लगता है उनका भविष्य आने वाले दिनों में बहुत ही शुभ है। जहां तक आपका प्रश्न है कि क्या आने वाले दिनों में और भी लोग आ सकते हैं, निसंदेह शिया धर्म या अन्य जो अल्पसंख्यक धर्म से जुड़े हुए व्यक्ति हैं, मुझे लगता है कि वो भी सनातन धर्म में प्रवेश करेंगे और आने वाले दिनों में सनातन धर्म को लेकर जो चिंताएं और आशंकाएं हैं वो निर्मूल साबित होंगी और सनातन धर्म और मजबूत अवश्य होगा।
सनातन धर्म और मजबूत होगा। और बड़ी भविष्यवाणी यहाँ पर पंडित अरविंद तिवारी जी कर रहे हैं कि Wasim Rizvi जी यानी कि अब जितेंद्र नारायण सिंह त्यागी जी हो चुके हैं, वो विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे और मंत्री भी बनेंगे। पंडित जी एक बार फिर मैं चाहूंगा भविष्यवाणी आप हमारे दर्शकों तक फिर बताएं।
देखिए, बिल्कुल जितेंद्र नारायण सिंह त्यागी उर्फ Wasim Rizvi साहब न केवल आने वाले दिनों में विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे या वो एमएलसी होकर भी विधानसभा में पहुंचेंगे और उनको उत्तर प्रदेश में जो बनने वाली भारतीय जनता पार्टी की सरकार होगी उसमें एक प्रमुख दायित्व उनको अवश्य सौंपा जाएगा।
मतलब आपने ये भी बता दिया कि उत्तर प्रदेश में अगली सरकार भाजपा की बनेगी।
जी बिल्कुल, मैं बहुत विश्वास के साथ बता रहा हूं कि आने वाले दिनों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश में बनने जा रही है। हालांकि सीटों का निर्धारण जिस दिन चुनाव होता है, चुनाव के चरण होते हैं, उसके आधार पर ही हम लोग कर सकते हैं, लेकिन एक प्रश्न कुंडली के आधार पर मैं आपको अवश्य इतना पूरे विश्वास के साथ बता सकता हूं कि आने वाले दिनों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश में बनने जा रही है।
भाजपा की सरकार बनने जा रही है और जितेंद्र नारायण त्यागी जी यानी कि Wasim Rizvi जी जो पहले थे वो उस सरकार में मंत्री बनेंगे, चाहे वो चुनाव लड़के बने या एमएलसी बन के बने। साफ तौर पर यहाँ पे पंडित जी ने एक बड़ी भविष्यवाणी करी। दर्शकों को बता दें कि पंडित अरविंद तिवारी जी ने ही कृषि कानून के वापसी को लेकर बहुत पहले घोषणा की थी, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। पंडित जी ने उस वक्त भविष्यवाणी की थी जब ये माना जा रहा था कि सरकार इस मुद्दे पर कदम कभी भी पीछे नहीं हटाएगी। और पंडित जी ने यह भी कहा था कि कैप्टन अमरिंदर सिंह का झुकाव भारतीय जनता पार्टी की तरफ होगा। उस समय पंजाब के मुख्यमंत्री हुआ करते थे। तो ये दोनों ही भविष्यवाणी निकट भविष्य की मैं आपको बता रहा हूँ जो पूरी तरह से सत्य साबित हुई हैं। ऐसी और भी कई भविष्यवाणी हैं, उनका तमाम लिंक्स जो हैं आप डिस्क्रिप्शन पर देख सकते हैं। और आप क्या कुछ और जानना चाहते हैं पंडित जी से, वो भी आप कमेंट के जरिए ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। नमस्कार।